Hottest year 2024 बेईमान होता जा रहा मौसम, तापमान दे रहा धोखा। वैज्ञानिक क्यों कह रहे इस साल गर्मी तोड़ देगी? सारे रिकॉर्ड इस साल आसमान, धरती और हवा तीनों ही आग उगलने वाले हैं। भयानक गर्मी पड़ रही है 2024 इतिहास का सबसे गर्म साल घोषित होने जा रहा है इसके पीछे की वजह। पिछले साल शुरू हुआ एक वैश्विक मौसमी बदलाव था जो इस साल फिर से बदल रहा है। आइए जानते हैं इस बार इतनी गर्मी क्यों पड़ेगी। पिछले कई हफ्तों से भारत में गर्मी लगातार जारी है। बुधवार को दिल्ली में एक नया रिकॉर्ड बनाया गया, जब तापमान बावन डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी रीडिंग की जाँच कर रहा है, क्योंकि यह आसपास के अन्य तापमानों से तीन से पाँच डिग्री तक है, लेकिन पिछले सप्ताह से देश 40 के मध्य तापमान की चपेट में है। 2024 में भारत में इतनी गर्मी क्यों है, इसका एक हिस्सा मजबूत अल नीनो द्वारा प्रेरित था। प्रशांत महासागर के हिस्से में एक प्राकृतिक वार्मिंग, जो वायुमंडल के साथ मिलकर दुनिया भर में मौसम संबंधी प्रभाव डाल सकती है। लेकिन आमतौर पर अल नीनो का वार्मिंग प्रभाव अगले वर्ष की शुरुआत में महसूस किया गया था। कुछ विशेषज्ञों को चिंता है कि 2024-2023 को मात दे सकता है। पूरे भारत में चल रही लू के कारण तापमान लगभग 50 सी तक बढ़ गया। हालाँकि पूर्वी भारत और दक्षिण प्रायद्वीप के कुछ हिस्सों में तापमान बढ़ सकता है। गर्म लहरों का लगातार तीसरा वर्ष भारत में मई और जून के दौरान तापमान अक्सर चरम पर होता है। उत्तर पश्चिमी क्षेत्रों में सात से दस लू दिनों की भविष्यवाणी कर रहा है, जो सामान्य दो या तीन से काफी अधिक है। नेचर जर्नल के एक हालिया लेख के अनुसार यह लगातार तीसरा साल है जब देश में भीषण गर्मी का सामना करना पड़ा है। दिन का तापमान लोगों के लिए खतरा है, लेकिन रात का तापमान भी असामान्य रूप से अधिक है। इसके अलावा और कारण है, जैसे कि हमारे वातावरण में बहुत अधिक कार्बन डाइऑक्साइड है, और ऐसा इसीलिए है क्योंकि हम कोयला, तेल और प्राकृतिक गैस जला रहे हैं, और जब तक हम ऐसा करना बंद नहीं करते तब तक हम हर साल इस बोझ को बढ़ाते रहेंगे जो हम दुनिया भर के लोगों पर थोप रहे हैं। भीषण गर्मी का मुख्य कारण पेड़ों की अंधाधुंध कटाई भी है और लगातार वनों का कम होना। पर्यावरण के लिए पेड़ महत्वपूर्ण हैं। पेड़ पौधे वायु प्रदूषण को साफ करते हैं, जलवायु परिवर्तन के कारण होने वाला वायु प्रदूषण को कम करते हैं। पेड़ मनुष्य और पर्यावरण दोनों के लिए दुनिया के प्रमुख स्तंभ हैं। वे पानी, हवा को शुद्ध करके और बेहतर सामाजिक परिस्थितियाँ बनाकर हमें प्रदान करते हैं। सौ पेड़ बारिश के कारण होने वाले अपवाह को चार सौ हजार लीटर तक कम कर सकते हैं। हर साल हम ग्लोबल वार्मिंग की खबरें सुनते हैं क्योंकि तापमान बढ़ रहा है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि लोग पेड़ों की जगह सोखने वाली इमारतें, सड़कें ले रहे हैं, जिससे पेड़ लगाने से ओजोन परत प्रदूषण काफी हद तक कम हो जाता है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड सबसे आम ग्रीन हाउस गैस है। यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि जमीनी स्तर का ओजोन प्रदूषण ओजोन परत से अलग है, जो वायुमंडल में उच्च है। एरोसोल कैन और रेफ्रिजरेंट्स में उपयोग किए जाने वाले प्रदूषकों ने वायुमंडलीय ओजोन को नष्ट कर दिया है, जो सूर्य की पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करता है। पेड़ नाइट्रस ऑक्साइड को अवशोषित करते हैं, जो लोगों द्वारा जीवाश्म ईंधन जलाने पर निकलने वाले जमीनी स्तर के ओजोन का निर्माण करते हैं। कुछ स्थानों पर ओजोन एक विषैला घटक धुंध के रूप में दिखाई देता है, जो शहर को ढक लेता है। आसपास अधिक पेड़ होने से हवा में ओजोन के संभावित स्वास्थ्य और पर्यावरणीय प्रभाव कम हो जाते हैं। उच्च तापमान और आर्द्रता हमारे शरीर पर नकारात्मक प्रभाव डाल सकती है, जिससे विभिन्न स्वास्थ्य समस्याएं हो सकती हैं। गर्मियों में हमें कौन सी सावधानियां बरतनी हैं? हाइड्रेटेड रहना, सन क्रीम लगाए, आरामदायक कपड़े पहने, पीक आवर्स के दौरान घर के अंदर ही रहें, शॉवर लें, स्वस्थ आहार खाएं, कीट विकर्षक का प्रयोग करें, व्यायाम करते समय सावधानी रखें।
और इसी तरह की जानकारी के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।